पे भी मार्केट का पूरा फोकस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कल हमने एक भारी बिकवाली तो देखी ही थी, पर आज जो है सीएलएसए की रिपोर्ट आई है BEL पे, जहाँ पे उन्होंने रेटिंग डाउनग्रेड कर दी है। अब वो खरीदारी की राय से डाउनग्रेड करके उन्होंने अब खरीदारी की राय से डाउनग्रेड करके अब आउट परफॉर्म की कर दी है, पर लक्ष्य जो है बढ़ा बढ़ाया ज़रूर है। पर साथ ही HAL की बात करें दूसरी साइड, तो उन्होंने अपनी रेटिंग को मेंटेन रखा है वहाँ पे और लक्ष्य में बढ़ोतरी करके चार हज़ार सात सौ तीस के आसपास के दे रहे हैं। दोनों ही काउंटर्स पे राय लेते हैं, क्या यहाँ पे एक पेयर ट्रेड का मौका है कि BEL और बिकवाली दिखा सकता है और HAL, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी अच्छी तरीके से इस पूरे मूव को पकड़ा है और HAL में एक ज़बरदस्त मूव हमने ऑलरेडी देखा है, तो क्या यहाँ पे अभी भी कुछ लॉन्ग के मौके हैं? मिथिलेश, दोनों ही काउंटर्स एक बार चेक करके बताइए, क्या यहाँ पे एक पेयर ट्रेड की रणनीति लेनी चाहिए?
देखिए, जहाँ तक BEL का सवाल है, यहाँ पे स्ट्रक्चर बहुत ही वीक है और करंट सिनेरियो में स्टॉक जो है वो 221 तक आ सकता है, 255 का क्लोज है। सो BEL में कैटेगरिकली ना है। Reason being is this that कि अगर आप वीकली चार्ट देखो तो for the week ended 18th of May 2024 258 का क्लोज था और उसके नेक्स्ट वीक 24th of May 2024 का जो हाई था वो 299 था। तो जो गैप अप ओपनिंग हुआ था फॉर द वीक, वो गैप फिल करने के लिए स्टॉक आएगा जिसका लो बना है 221। सो 221 तक ये स्टॉक नीचे में आ सकता है, तो वहाँ पे डेफिनेटली खरीदारी की सलाह नहीं रहेगी। जहाँ तक HAL का सवाल है, HAL में करंट जो सपोर्ट बन रहा है वो बन रहा है बहुत ही नियर, दैट इज 4333 का क्लोज है, जो लो है 3955, वहीं पे क्वार्टरली और मंथली चार्ट के हिसाब से बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आ रहा है। तो हम हमारे हिसाब से HAL में खरीदारी करनी चाहिए, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 3955 का रख के, और ट्रेंड एक्सटेंशन है वो 4500 के ऊपर आएगा। अगर 4500 क्रॉस होता है तो इमीडिएटली हमको 4800 और 5000 के टारगेट्स देखने के लिए मिलेंगे। तो with strict stop loss of 3955 for HAL, the first target is 4500, next target is 4800।
ठीक है, तो HAL आप डिप्स पे खरीदारी ज़रूर कर सकते हैं। 4500 के ऊपर निकला तो फिर और भी इसमें मजबूती आते हुए दिख सकती है। और अगर BEL का चार्ट देखें तो वो काफ़ी वीक दिख रहा है, 221 के भी यहाँ पे स्तर आप BEL में देख सकते हैं। तो ये एक पेयर ट्रेड की रणनीति पर मार्केट्स काफ़ी वॉलेटाइल हैं, दोनों ही साइड के मूव्स हम काफ़ी शार्प देख रहे हैं, तो उम्मीद है कि आप अपने स्टॉप लॉसेस भी उस तरीके से मैनेज करेंगे। पर अभी मार्केट का
जी, डिफेंस शेयरों पर क्या नजरिया बन रहा है आपका? बार बार इन कंपनियों को लेकर बात की जा रही है और आज कुछ रिपोर्ट भी आ रही है BEL पर रेटिंग खरीदारी से घटाकर आउट परफॉर्म की कर दिया और रेटिंग घटा दी है लेकिन लक्ष्य बढ़ा दिया। तो BEL अगर स्टॉक की बात करें तो क्या नजरिया बन रहा है आपका?
Uh, मुझे लगता है पूजा में भी थोड़ा सा इनमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। ये they were the leaders, overall view bullish ही है, बट थोड़ा सा और करेक्शन कर, देखने को मिले और लोअर लेवल से फिर एक रिकवरी आए बजट के आस पर्टिकुलर बात करें तो अभी संभावना है कि शायद ये 220 215 के जोन में जा सकता है, वहां जाके शायद हमको फिर से एक रिकवरी देखने को मिले। लॉन्ग टर्म व्यू BEL पे अभी भी बुलिश है, बट आफ्टर दिस आउटकम में भी थोड़ा सा एक पीरियड हो सकता है शॉर्ट टर्म करेक्शन और कंसोलिडेशन का।
हम्म, ठीक है, तो ये सलाह BEL पर कर defence stocks में भी काफ़ी गिरावट थी और BEL भी करीब नब्बे उन्नीस परसेंट की गिरावट यहाँ पर भी देखने को मिली, लेकिन एक टारगेट यहाँ पर बढ़ाया गया है, 207 से बढ़ाकर 294 का किया है, तो इस पर नजर रखिए।